अपने घर में क्या हो रहा है किसी को मतलब नहीं है, दूसरे के घर में क्या हो रहा है सबको जानना है।
हुँ।
ये नामर्द है तो इसको लड़का नहीं हो सकता, है ही नहीं हो सकता, ये मौका दे रही है ना। पवन जी का है, ज्योति जी का है, दोनों लोगों का पर्सनल मैटर है।
हुँ।
अब इसमें पूरा भोजपुरी इंडस्ट्री का सिंगर से लेके म्यूजिक डायरेक्टर से लेके राइटर से लेके मॉडल से लेके एक्टर से लेके सब लोग पड़ गया है भाई।
हुँ।
ऐसी लड़कियां हैं जो इस लाइन को और ज़्यादा ख़राब कर रही हैं।
हुँ।
आए दिन सुनने में आता है कि भाई फलाना मेरा शोषण करना चाह रहा था, फलाना मुझे बोल रहा था कि भाई मेरे से कॉम्प्रोमाइज़ करोगे तो हम तुमको काम देंगे।
हुँ।
तो भाई इसकी गलती लड़कियों की ही है।
हुँ। नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक कुमार और आप देख रहे हैं एच न्यूज़। दोस्तों अभी हमारे साथ हैं भोजपुरी की बहुत ही अच्छी गायिका priti rai जी। मैडम आपका बहुत-बहुत स्वागत है, कैसी हैं?
सबसे पहले आपको और आपके चैनल के माध्यम से जितने भी दर्शकगण देख रहे हैं सभी को हर हर महादेव। ठीक है, आप बताइए।
अ, मैं भी बहुत बढ़िया हूँ। अभी आप लगातार शूट करती हुई नज़र आ रही थी गाने की और लगातार आपके जितने भी गाने आ रहे हैं सबको भर-भर के प्यार मिल रहे हैं। आगे क्या-क्या धमाका करने वाली हैं बताना चाहेंगे?
अभी तो सरप्राइज़ ही है, भोजपुरी अब तो ऐसा बन गया है कि कुछ एक्साइटमेंट भी होता है कि नया गाना आने वाला है सुनाएं, लेकिन <laughs> आदमी मजबूर हो जाता है क्योंकि रिलीज़ होने के बाद सब लोग चोरी कर लेता है, तो अभी तो रिलीज़ ही नहीं हुआ है।
हुँ। हुँ। हुँ।
ये तो बहुत अ, हमारे दर्शकों के लिए अ, बहुत अच्छा-अच्छा गाना जो रिकॉर्ड हो चुका है, जिसका शूट चालू है और उम्मीद है कि सबको बहुत पसंद आएगा।
हुँ। हुँ।
एक नए अंदाज में नए गाना जबकि सबको बहुत अच्छा लगेगा।
अ, भोजपुरी इंडस्ट्री में आप लगातार अ, अच्छे-अच्छे गाने ला रही हैं और भोर भोजपुरी इंडस्ट्री में एक हमेशा चीज़ होता है विवाद। कैसे देखती हैं अ, इन सब चीज़ों को? एक एक होता है टफ कॉम्पिटिशन इतने सारे सिंगर में, अच्छा लाना, दर्शकों के बीच बेहतर लाना, ऊपर से ये सब कंट्रोवर्सी होता है, आपको क्या लगता है ये सब?
विवाद में क्या होता है ना दीपक जी, वि- विवाद के चक्कर में जो अच्छे गाने हम लोग इतना मेहनत करते हैं, राइटर से लेके म्यूजिक डायरेक्टर, जब वो वीडियो डायरेक्टर हो गए, जब वो मॉडल हो गए, एक्टर हो गए, सब लोग इतना मेहनत करते हैं एक गाना बनाने में, लेकिन ये विवाद के चक्कर में सबका मेहनत पानी में चला जाता है, गाना दब जाता है।
हुँ। हुँ। हुँ।
क्योंकि लोग ज़्यादातर आजकल क्या है ना, अपने घर में क्या हो रहा है किसी को मतलब नहीं है, दूसरे के घर में क्या हो रहा है सबको जानना है।
हुँ। हुँ।
तो ये चीज़ इस टाइम ज़्यादा हो रहा है।
हुँ।
अगर देखा जाए यही हो रहा है, अपने घर में क्या हो रहा है किसी को नहीं जानना है, कोई नहीं देख रहा, लेकिन भाई फलानवा के घर में क्या होता है वो सबके जाने के चुल मचल बाटे।
हुँ। हुँ।
तब पवन जी का है, ज्योति जी का है, दोनों लोगों का पर्सनल मैटर है।
हुँ।
अब इसमें पूरा भोजपुरी इंडस्ट्री का सिंगर से लेके म्यूजिक डायरेक्टर से लेके राइटर से लेके मॉडल से लेके एक्टर से लेके सब लोग पड़ गया है भाई।
हुँ। हुँ।
उनका पर्सनल है, आपस में निपटाएंगे लोग।
हुँ।
और उनका वो भी नहीं, आप हमारे यूट्यूबर लोग भी घुस गए हैं उसमें।
हुँ।
सब लोग किसी के एकदम इतना खुरोद रहे हैं, इतना खुरेद रहे हैं भाई। एक तो पता है, अगर अपने पे लेके सोचा जाए तो पवन जी भी बड़ा टेंशन में होंगे, क्योंकि उनके घर की इज्जत आखिर उछाली जा रही है ना बार बार।
हुँ। हुँ।
और ज्योति जी तो है, वो भी परेशान लग रही हैं उस चीज़ को बार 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 न्यूज़ में। क्योंकि क्या होता है ना, अ, दीपक जी आ, आजकल का समय ऐसा है, आप किसी को बताइएगा ना सब मज़े लेंगे। अब मज़े ही ले रहे हैं सब लोग, क्या कर रहे हैं?
हुँ। हुँ।
अब उनका पर्सनल मैटर है, अपना घर का बात है।
हुँ।
चलिए गया अदालत तक, आपस में है निकल जाएगा, लेकिन यूट्यूबर लोग अपना इस लाइन के जितने भी हमारे कलाकार लोग हैं, उसको एकदम कुरेद कुरेद के एकदम ब्रेकिंग न्यूज़ बना रखे हैं।
हुँ।
अब इस चक्कर में अच्छा गाना हम लोग का जो रिलीज़ हो रहा है दब जा रहा है।
अच्छा, जो लोग अ, चाहे वो Pawan Singh जी हों या फिर akshara singh जी हों या फिर Jyoti Singh जी हों, ये तीनों का आपस का मामला है, लेकिन जो सोशल मीडिया पर आकर एक तरफ़ा बयान दे रहे हैं, किसी का विरोध कर रहे हैं, तो किसी का सपोर्ट कर रहे हैं, क्या ऐसा होना चाहिए? आप इसको कैसे देखती हैं?
देखिए, गुस्सा तो मुझे भी आया था अक्षरा जी के बयान पे, जो बोलती हैं कि भाई मैं मैं मुझे किसी ने नहीं सिखाया, मैं खुद अ, मेरा कोई गॉड क्या पता नहीं बोलती हैं उनका काफ़ी सारा कि मेरा मुझे म्यूज़िक किसी ने नहीं सिखाया।
हुँ। हुँ। हुँ।
और उनका ही पुराना वीडियो आप देख लीजिए, जिसमें बोलती ही, ही, ही मुझे तो गा, गाने का ए भी नहीं पता है, पवन जी मुझे डांट डांट के सिखाते हैं।
हुँ। हुँ। हुँ।
उन्हीं का ये उन्हीं की वाणी से निकला हुआ शब्द है और वही आज बोलती हैं कि कौन Pawan Singh, उन्होंने मैं मुझे किसी ने नहीं सिखाया।
हुँ। हुँ। हुँ।
तो विवाद अपनी जगह है, अपना लड़ाई झगड़ा अपनी जगह है, लेकिन किसी से आपने कुछ सीखा है तो वो मत भूलिए किसी का।
हुँ।
और उनको तो मुझे लगता, अब मैं फिर बोलूँगी तो विवाद होगा, लेकिन ये चीज़ गलत है।
हुँ।
पति पत्नी का मैटर चल रहा है, बीच में अपना मैटर घुसाना है, क्योंकि विवाद करना करना है मैटर।
हुँ।
और भोजपुरी का दीपक जी बताएं, ऐसा चीज़ बन गया है, गाना नहीं चल रहा कंट्रोवर्सी में आ जाओ, नाम नहीं हो रहा फलाने को गरिया दो, बस भाई सुर्खियों में बन जाइएगा।
हुँ। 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 हुँ।
अब इसमें इस सब चक्कर में हम जैसे सिंगर लोग दब जाते हैं, क्या करें?
हुँ। जो लोग ऐसा कर रहे हैं उनके बारे में आप क्या सोचती हैं?
धन्य है लोग, क्या करेंगे भाई।
हुँ।
ये है ना, उन लोग का रोटी चल रहा है ना भाई, नहीं अपना गाना आ रहा है, नहीं सर्चिंग आ रहा है।
हुँ।
लोग आ, एक चीज देखिए, कितने सिंगर आए अच्छे अच्छे लोग जिनका गाना मार्केट में बजा, आए चले गए, पता भी नहीं चला।
हुँ।
अच्छे अच्छे सिंगर आए, मॉडल आई, म्यूजिक डायरेक्टर है, सब लोग आए, ज़्यादातर सिंगर लोग आए, मॉडल लोग आए, आए और भूख देगा भुला गए।
हुँ। हुँ।
क्यों? क्योंकि उन लोग को ये होता है ना कि भाई हम अपने काम से मतलब रखेंगे, भाई सत्य के राह पे चलेंगे।
हुँ। हुँ।
और जो कंट्रोवर्सी करता है, जो फलाने को गरियाता है, चिल्लाने को गरियाता है, वो आज आगे है, वो सुर्खियों में बना रहता है लोगों के, अच्छा ये गरिया रहा है।
हुँ। हुँ।
आजकल लोग भी बड़े चस्का ले ले देखते हैं ये चीज़ें।
हुँ।
कहीं ना कहीं यूट्यूबर भाई लोग जितने भी हैं, यही लोग बढ़ावा देते हैं।
हुँ। अच्छा, अगर आपसे ये सवाल किया जाए कि Pawan Singh जी और Jyoti Singh जी के, ये दोनों के रिलेशन में आप क्या सोचती हैं, क्या ये रिश्ता बन जाना चाहिए या अ, दोनों अलग-अलग हो जाएँ या फिर आपका क्या सुझाव है, आप क्या कहना चाहती हैं इस बारे में?
देखिए, पवन जी मुझे तो पता नहीं है, दोनों लोगों की पर्सनल लाइफ है, अब क्या है क्या नहीं है, अब दोनों लोग ज़्यादा अच्छे से जानते हैं इस चीज़ को।
हुँ। हुँ।
लेकिन अगर साथ में रहना है, अगर ज्योति जी बोल रही हैं कि मुझे रहना है पवन जी के साथ में, तो जिस इंसान के साथ आप सोच रही हैं कि मैंने जीवन बिताना, तो उसकी इज्जत ऐसे मत उछालिए।
हुँ। हुँ। हुँ।
आप बैठ के मैं तो कहूँगी कि बैठ के बात कर लीजिए। मैं तो चाहूँगी कि दोनों लोग का रिश्ता बना रहे, बन जाए, तलाक ना हो।
हुँ।
क्योंकि जोड़ियाँ ऊपर से बन के आती हैं, अब इतना सब जितने हमारे भोजपुरी के जनता है, सब चाह रहे हैं कि भाई दोनों लोग का तलाक ना हो।
हुँ।
तो ऐसे एक दूसरे की इज़्ज़त ना उछाले।
हुँ।
पवन जी की तरफ़ से तो कुछ नहीं आ रहा है उनके लिए, ज्योति जी के लिए, क्योंकि वो मुझे मैंने काफ़ी इंटरव्यू भी देखा, लोगों का, यूट्यूबर लोगों का ही देखा, जिसमें पता भी लगा, बाकी सुनने में भी आया कि पवन जी तो कह रहे हैं भाई मैं जो भी जो उन्होंने इल्ज़ाम लगाया है अदालत में कि लेकिन मैं सबूत नहीं पेश करूँगा, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है कुछ भी होगा तो नाम बदनाम उनका ही होगा, वाइफ है ना उनकी।
हुँ। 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 हुँ।
अब ज्योति जी को चाहिए कि अगर कुछ भी है तो बैठ के बात कर लें, ऐसे अपने पति की इज़्ज़त ना उछालें, क्योंकि भाई जिसका आप बोल रही हैं वो एक सुपरस्टार है, पावर स्टार है भोजपुरी के, जिनको देख के हर कोई सीखता है, मैं भी सीखती हूँ, सब कोई बचपन से उनको सुन रहा है, उनसे सीख रहा है।
हुँ। हुँ। हुँ।
तो आप ऐसे उनका इज़्ज़त मत खराब करिए, क्योंकि उनको जितना प्यार करने वाले लोग हैं, उस उससे ज़्यादा उनको नफ़रत से देखने वाले लोग भी हैं, तो उन लोग को तो मौका मिल रहा है मज़ाक उड़ाने का।
हुँ। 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 हुँ।
वो तो ट्रोल कर रहे हैं ना बार-बार कि भाई ये नामर्द है तो इसको लड़का नहीं हो सकता, है ही नहीं हो सकता, ये मौका दे रही है ना, तो उनको भी तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है ज्योति जी को भी सुन के तकलीफ होता होगा अपने पति के बारे में।
हुँ। हुँ।
तो मत करे, किसी को मौका मत दें ये सब चीज़ करने का, कहने का उनके बारे में।
जी, बिल्कुल आप अ, सही बोले। आपसे एक और सवाल रहेगा, इतने दिन हो गए हैं भोजपुरी इंडस्ट्री में आपको आए हुए, क्या आपका अनुभव रहा, क्या सीखी जो आपको एक अच्छा लगता है और कुछ कमियाँ जो बताना चाहेंगे हमारे दर्शकों को?
कमियाँ कि इस लाइन में ऐसी लड़कियाँ हैं जो इस लाइन को और ज़्यादा ख़राब कर रही हैं।
हुँ।
आए दिन सुनने में आता है कि भाई फलाना मेरा शोषण करना चाह रहा था, फलाना मुझे बोल रहा था कि भाई मेरे से कॉम्प्रोमाइज़ करोगी तो हम तुमको काम देंगे।
हुँ।
तो भाई इसकी गलती लड़कियों की ही है।
हुँ।
लड़कियाँ कर करवाती हैं शोषण तो उनका शोषण होता है।
हुँ।
अगर आपके अंदर टैलेंट है, आज नहीं तो कल आपको कामयाबी मिलेगा।
हुँ।
आप क्यों होने जाती हैं शोषण करने? अभी आज कल तो सोचती हैं लोग कि रातों रात हम स्टार बन जाए भैया, और कल को नहीं बनती हैं तो आके रोती हैं लोग कि हमारे साथ शोषण होने जा रहा है, हमारे साथ शोषण हो गया।
हुँ। हुँ।
ज़बरदस्ती नहीं ना कर लिया तुम्हारा कोई शोषण, तुम जाकर करवा रही हो शोषण तब ना हो रहा है।
हुँ। हुँ।
तो मत करो ना ये चीज़, तो लड़कियों पे ही गुस्सा चढ़ता है।
हुँ।